नमस्ते, मैं हूँ Acharya Pratishtha. स्वागत है आपका Sunday special episode of yoga with Acharya Pratishtha में। आज इतवार भी है और साथ में सात मार्च भी है, यानी कल है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, इंटरनेशनल Women's Day. आज हम मातृशक्ति की बात करेंगे और महिलाओं के स्वास्थ्य की बात करेंगे। यूँ तो हम उस महान संस्कृति से आते हैं जहाँ पर कहीं भी हमें महिला सशक्तिकरण जैसा शब्द नहीं मिलता, क्योंकि हमारी संस्कृति में महिलाएँ सशक्त थीं और सदैव से सशक्त रही हैं। हम मैत्री और गार्गी की परंपरा के हैं, हम सीता की परंपरा के हैं, हम झांसी की रानी की परंपरा के हैं। लेकिन आज के समय में अगर हमें एक दिवस अलग से महिला दिवस के रूप में मनाना पड़ रहा है तो ये सोचने का विषय है कि चूक कहाँ पर हुई है, क्योंकि हम जो यत्र नारस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता की संस्कृति के हैं कि जहाँ नारी की पूजा की जाती है वहाँ देवता वास करते हैं, देवता रमण करते हैं, वहाँ हमें एक दिन निकाल करके महिलाओं के विषय में सोचने या चिंतन करने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है। हम उस संस्कृति के हैं जहाँ हम divine feminine form of divinity की आराधना करते हैं। The only civilisation जो देवी की आराधना करती है, जो माँ की आराधना करती है, वो सिविलाइजेशन जहाँ हमारे भगवान कृष्ण राधा ना कहकर, राम सीता ना कहकर, शिव पार्वती या शंकर गौरी ना कहकर राधे कृष्ण, सीता राम, गौरी शंकर कहा जाता है। वो महान परंपरा जहाँ भगवान को भी उसकी माँ के नाम से जाना जाता है, देवकी नंदन, यशोदा पुत्र। तो उस महान परंपरा में महिलाओं के लिए एक दिवस क्यों, इस पर हम सब विचार करें। और ये बहुत आवश्यक है कि हमारी मातृशक्ति, हमारी महिलाएँ अपने आप को नियमित योग साधना करके स्वस्थ रखें, क्योंकि हम गार्गी, मैत्री, रानी, झांसी की रानी की देश के परंपरा के की नारी हैं, की महिला हैं, इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने आप को तन, मन, आत्मा के धरातल पर स्ट्रॉन्ग करें। आज महिला दिवस के उपलक्ष्य में मैं आपको एक बहुत ही सुगम सा ऐसा योगाभ्यास बता रही हूँ जिसके अनेक अनेक लाभ हैं। पहला लाभ यथा नाम तथा गुणा, इसका नाम ही है योनि मुद्रा। तो योनि मुद्रा आपके जितने भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से जुड़ी हुई समस्याएँ हैं उनमें रामबाण का कार्य करती है। PCOS की प्रॉब्लम है, PCOD की प्रॉब्लम है, जो दुखद है कि एक आम समस्या होता जा रहा है जिसके कारण से Conceive करने की प्रॉब्लम है, pregnancy लेट होने की प्रॉब्लम है, जो भी हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से जुड़ी हुई समस्या है या हमारे sexual life से जुड़ी हुई समस्याएं हैं, उन सब में ये बहुत बहुत लाभकारी है।
फिर दूसरी चीज़ आ जाती है सौंदर्य। आपको बिना मेकअप के अगर glowing skin चाहिए तो आप नियमित रूप से योनि मुद्रा का अभ्यास कीजिए। आपकी त्वचा पर ग्लो लाती है, आपको नैसर्गिक सौंदर्य देती है, आपको खूबसूरत बनाती है योनि मुद्रा। और तीसरी चीज़ है, ये आपकी आत्मा को उन्नत करती है, क्योंकि इसमें आपका मन आपके नियंत्रण में आता है और जिसने अपने मन को जीत लिया उसने जीवन में सब कुछ जीत लिया। हम दूसरों का मन तो जीतना चाहते हैं, खासतौर पर महिलाएं। ये दुखद है कि महिलाओं ने स्वयं ही अपने आप को उपभोग की वस्तु बना दिया। ये दुखद है कि women themselves say I am hot और I am cool. No, you are not something which can be hot और कूल। हम कोई खाने की या उपभोग की वस्तु नहीं है जो आप हॉट या कूल होंगी। आप आप हैं और आप सृष्टि का निर्माण करने वाली हैं। आप वो हैं जो या तो परमात्मा क्रिएटर है या फिर आप क्रिएटर हैं। इसलिए बहुत आवश्यक है कि आप अपनी ऊर्जा को पहचानें, आप अपनी शक्तियों को पहचानें और महिला दिवस से बेहतर कौन सा ऐसा समय हो सकता है जब आप अपने आप को पहचान पाएँ, अपने आप को जान पाएँ, अपनी ऊर्जा को पहचान पाएँ। योनि मुद्रा का नियमित अभ्यास हमारी मातृशक्ति करेंगी। कैसे करना है अच्छे से इसको समझ लीजिए, क्योंकि ये आपकी जितने भी reproductive organs हैं, sexual life से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ब्यूटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं और स्पिरिचुअल एलिवेशन, इन सब में कार्य करता है। हम अपनी जीभ का पाइप बनाएंगे और उस पाइप से सांस को भीतर खींचेंगे इस प्रकार से, और गालों में उस हवा को भर लेंगे। और जब गालों में हवा को भर लेंगे तो फिर अंगूठे से नासिका को बंद करेंगे और उंगलियों को आपस में, दाएं और हाथ बाएं हाथ की उंगलियों को आपस में मिलाएंगे, फिर चिन लॉक लगा लेंगे। जिन लोगों को गर्दन में दर्द है, सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम है, वो चिन लॉक ना लगा के सिर्फ गर्दन को ढीला छोड़ देंगे। फाइनल स्थिति में जो भी ध्वनि आप सुनेंगे, जो भी महसूस करेंगे, maybe you can feel that as if you are under water, maybe you can feel some sound of wind, उस ध्वनि पर आपको ध्यान टिकाना है। सीधे बैठेंगे। जब लगे कि अब मैं और देर सांस को नहीं रोक पा रहा हूँ, चिन लॉक खोल देंगे, हाथों को हटा देंगे। आंख खोलने की जल्दी नहीं करेंगे क्योंकि ऊर्जा का पूरा संचार खोपड़ी की तरफ है। थोड़ी देर इस स्थिति में रुकना, धीरे धीरे आंखें खोल देना। जब आप इसका अभ्यास करेंगे तो तुरंत आपको इसका इफेक्ट महसूस होगा, आपको अपने चेहरे पर गर्माहट लगेगी और ऐसा लगेगा ब्लड का सर्कुलेशन अपवर्ड हो गया और आप पिंकिश हो जाएंगे इसको जब करेंगे।
इसका अभ्यास चार से पाँच बार करें। अति सर्वत्र वर्जयेत, अति किसी चीज़ की नहीं करनी है। चार से पाँच बार इसका नियमित अभ्यास करें। महिला दिवस पर हमारी ओर से, Acharya Pratishtha की ओर से ये सभी महिलाओं के लिए एक तोहफा हम दे रहे हैं। आप आज से ही इसका अभ्यास नियमित रूप से करें और आप देखिए कि ये एक छोटा सा अभ्यास आपके जीवन में कितना बड़ा सकारात्मक बदलाव लाएगा। हमारी माताएं, हमारी मातृशक्ति एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि आप सिर्फ एक शरीर नहीं हैं। अक्सर हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि आचार्य जी मुझे रंग गोरा करना है, मुझे कमर पतली करनी है, मेरी सैगी ब्रेस्ट है, मेरे ये है वो है। आप जैसी हैं बहुत खूबसूरत हैं, यकीन मानिए आप बहुत खूबसूरत हैं। लोग आपके लिए क्या कहते हैं is not important, what you feel for yourself is important. अपने आप को शीशे में देखिए और अपने आप को बताइए, मैं परमात्मा की संतान हूँ, मेरे भीतर परमात्मा के सारे गुण आए हैं और मेरे जीवन में सब कुछ अच्छा अच्छा होगा। मैं सबसे खूबसूरत हूँ, मैं सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ, मैं सबसे ज़्यादा टैलेंटेड हूँ और परमात्मा की, परमपिता परमेश्वर की अपार कृपा मुझ पर है, गुरु की अपार कृपा मुझ पर है। बस इन विचारों के साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को मनाइए और आप हमारे साथ bharat yoga यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़े रहें, सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़े रहें। धन्यवाद। हरिओम, जय हिंद।